कपड़ा, रोटी और मकान जिंदगी जीने के तीन एहम पहलो पर हम कपड़े वेपारियों के लिए कपड़े से ज़्यादा एहम कुछ हो सकता है भला कपड़े ने ही हमें दी है रोटी कपड़े ने ही हमें दीया है मकान इस कपड़े ने ही बनाई है हमारी सारी पहचा तेजी हो या मंदी, नफा हो या नुकसान इस कपड़े ने हमारे त्योहारों को सबा रहा है इस कपड़े ने हमारी सोती किस्मत को जगाया है वक्त कितना ही मुश्किल क्यों न हो इस कपड़े ने हम सभी को एक दूसरे से बांदे रखा प्यार का ताना बाना मजबूत रखा और कुछ ऐसा ही मुश्किल वक्त आ जाया जरूरत है इस प्यार के ताने बाने को और मजबूत करने के हमें इंसानियत के धागे से बंदे रहने के हम कपड़े के वैपारी हैं हमारे इरादे भले ही खिच जाएं लेकिन फटेंगे नहीं फोन करेंगे पर पेमेंट के तकादे के लिए नहीं एक दूसरे की सलामती जानने के लिए तपाल कुछ दिन भले ही दर्वाजा ना ठक ठकाए लेकिन एक दूसरे की मदद के लिए दिल के दर्वाजे बेशक खुलेंगे हम कपड़े के वैपारी हैं लंबा नहीं तो छोटा ही खरी देंगे थान एक बार दे दी तो बदलेंगे नहीं अपनी ज़वाद कंदों पर वजंदार गाठें भले ही ना हो उन मेनती कंदों की मुश्किलों का भार जरूर उठाएंगे मंडी की तबियत थोड़ी नाजुक है बाद सचे लेकिन माल ऐसा बनाते रहेंगे कि तबियत खुश हो जाए हलो सर, हाजी मालीक क्या आलाजिट जी, सुनने को कान तरस से रहे वो गर्मा गरम का डिंग चाहेगी चुशकी अह फिर लगेगी वो प्यार मुखबत बरी बातें फिर बनेंगे फिर चलेंगी मिलें फिर बनेंगा कपड़ा चडेंगा रंड लदेंगे ताके और बढ़ेंगे खाते फिर सजेंगी मंडी फिर उमडेंगा प्यार रखना होगा थोड़ा सब्ड, रखना होगा एक दूसरे का खूब ख्यार, हिम्मत बांद के दिल खोल के निकालना है इसा, भरपेट खिलाएगा रूटी, बनवाएगा मकार, कपड़ा हमारा फिर दिखाएगा कमार, कपड़ा हमारा फिर दिखाएगा कमार, कपड़ा हमारा बेहार बच्टाफिक टिए प्राइब रट्टार गार्ट सिर्टा अपरड़ इन इन तर नच्टाइब अपरिय। चिर लाज्ट व था चु प हैंग्जुडिज़ दिताउ अपिर च्राफ्समंगा टिए हैं मैंट्टेह थिए। कि यो living is ratedת BRCA एो फेंद तो आफ दया रिuchen कि पार्व गार्व हुम सर दोų ख।न तो हम दो उन्ट चैति कि domain al इंट्ट खेंद ज रख्से।र्थम पोराव चार्व है ट से सो त टुर एंट गार्व ≁दा मएंद तो हम रिचेंद आपी आपा। that we can do commerce with compassion. The Ministry of Textiles and the Government of India will stand shoulder to shoulder with the apparel industry in these times of challenges. I appeal to you yet again, help us do commerce with compassion. Namaskar.